आप किसी वज़ा से दूद पीना छोड़ना चाहते हैं, तो उसके लिए solution है सफेद तिल सफेद तिल में दूद के मुकाबले साथ गुना जादा क्यालशियम होता है तो आज की रेसिपी में हम सफेद तिल से दूद बना रहे हैं ताकि आपके सारी प्रॉब्लम ही सॉल्व हो जाए इस रेसिपी के लिए हम 100 ग्राम सफेद तिल ले रहे हैं तिल को हम रात भर पानी में सोख होने के लिए रख देंगे जब आप तिल भिगोएंगे तो आप नोटिस करेंगे कि वो पानी की परत पर ही हैं आप एक चमच की मदद से उसे पानी में मिला लीजे भीगे हुए तिल को हम साफ पानी में धोलेंगे और एक छनी की मदद से उसको छान लेंगे ताकि तिल पानी के साथ ही ना बह जाएं भीके हुए तिल को हम मिक्सी में डाल लेंगे और पहले सिरफ दो कप पानी के साथ उसको अच्छे तरह से पीस लेंगे अब इसमें दो कप पानी के और आट कर दीजे एक साफ कपड़े या नट मिर्क बैक की मदद से अब इस दूद को च्छान लेंगे इस तयार दूद को आप ऐसे भी पी सकते हैं या इसमें खजूर, चीनी या गुर डाल कर भी मीठा कर सकते हैं अब इस तयार दूद में क्यालशियम के साथ साथ प्रोटीम की मात्रा भी काफी जादा है सौ ग्राम तिल से आपका एक लीटर दूद तयार हो जाएगा मैं आशा करती हूँ कि ये रेसिपी आप खुद भी ट्राय करेंगे और अपने दोस्तों और परिवार वालों के साथ भी शेयर करेंगे आपको हमारी और रेसिपीज हमारे नए यूट्यूब चैनल पे मिल जाएगी जो सिर्फ रेसिपीज को ही डेडिकेटिट है उसका अड्रस है यूट्यूब.com slash people farm products